Information Technology Centre को Subscribe करने के लिए ये वाला बटन दबाएं। Welcome friends, मेरे चैनल Information Technology Centre में आपका फिर से स्वागत है। आज हम एनपीएस का नेशनल पेंशन स्कीम का नया सुधार लेके आने वाले हैं। PartialWithdrawal के कानून में कुछ संशोधन हुआ है, नया संशोधन हुआ है। प्रश्न चौसठ ए में हमने PartialWithdrawal देखा था, आज उसमें नया संशोधन होने वाला है। PartialWithdrawal के लिए Withdrawal Form और Supporting Documents नोडल ऑफिस भेजने की जरूरत है क्या, इस संबंध में नया संशोधन हुआ है। याद है हम मैंने प्रश्न चौसठ लेके आया था ऐसे की ऐसे ही 17 अप्रैल 2021 को मैंने पब्लिश किया था वीडियो कि एनपीएस में रिटायरमेंट से पहले PartialWithdrawal कैसे निकालें। तो PartialWithdrawal निकालने की पूरी विधि मैंने इसमें समझाई थी, प्रैक्टिकल समझाया था सारा का सारा जाके, ठीक। और हमने फिर यहां आए थे, हम PartialWithdrawal निकालते समय हम यहां पहुंचे थे अपना, जब हम जब हम कर रहे थे PartialWithdrawal उस वक्त हम यहां पहुंचे थे और यहां एक लाइन लिखी हुई थी, you are about to initiate withdrawal request to withdraw funds from your NPS account as per the process. After initiation of request, you are required to submit system generated withdrawal form along with supporting documents to your nodal office for further processing. हमने इसको पढ़ा था, ये एनपीएस दे रहा था ये लाइनें, तो उसका मतलब क्या था कि जो भी हम ये Withdrawal Form भर रहे थे उसका print out, system generated withdrawal form और जो Supporting Documents थे, हमने जो बात की थी कि किस आधार पर हम ले रहे हैं, PartialWithdrawal कर रहे हैं, वो सारे डॉक्यूमेंट्स और Withdrawal Form का प्रिंट लेकर आपको कहां भेजना था, नोडल ऑफिस। ये मैंने आपको बताया था इस सिस्टम के अनुसार एनपीएस जो बता रहा था। अब उसमें कुछ करेक्शन सामने आया है, कुछ नया संशोधन सामने आया है, उसी को मैं आज लेके आया हूं। और प्रश्न चौसठ में संशोधन करते हुए मैं आज प्रश्न चौसठ ए लेके आया हूं, जिसमें हम बात करने वाले हैं कि PartialWithdrawal के लिए Withdrawal Form और Supporting Documents नोडल ऑफिस भेजने की जरूरत है क्या। तो आइए चलते हैं इसके नए सर्कुलर पर। फ्रेंड्स, ये पीएफआरडीए का नया सर्कुलर है, 14 जनवरी 2021 का है। ये सर्कुलर जारी कर दिया गया था, लेकिन एनपीएस के सिस्टम में करेक्शन नहीं किया गया था, जिसकी वजह से हमने जो बातें बताई वो सही थी। अब ये सर्कुलर ऑपरेटिव में आ गया है, 14 जनवरी 2021 के बाद इसे लागू कर दिया गया था और अब सिस्टम में भी ये दिखने लगा है एनपीएस के। तो ये सारी कहानी क्या है, इसका सब्जेक्ट है ease of partial withdrawal of NPS subscriber through self declaration. तो देखते हैं इसमें क्या है। हमने ये सब चीजें देख ली थी कि 25% आप निकाल सकते हैं PartialWithdrawal में, ये हमने सब कुछ देख ली थी उस वीडियो में कैसे निकालते हैं 25% तक PartialWithdrawal। आज मैं आपको सिर्फ इसमें जो संशोधन हुआ है उसकी बात करने वाला हूं।
ये देखिए इसमें क्या संशोधन हुआ है। पहले तो क्या था, as of now, as of now यानी कि अब तक तो क्या था, the eligible subscriber need to submit their application for partial withdrawal to the respective nodal officers POP along with the supporting documents to substantiate the reasons for their request for partial withdrawal, जो कि हमने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि इस इस तरीके से आपको प्रिंट आउट लेना है, Supporting Documents लगाने हैं, फिर उसके बाद नोडल ऑफिस को देना है। तो आधा काम ऑनलाइन था और आधा काम ऑफलाइन था। इस तरह से Partial Withdrawal होता था। लेकिन अब ईज ऑफ Partial Withdrawal करते हुए पॉइंट नंबर तीन में नया करेक्शन किया गया है। In order to ease the process of partial withdrawal and make it simple, online and paperless in the interest of subscriber, it has been decided to allow the subscriber to allow partial withdrawal based on self declaration and thereby doing away with the submission of supporting documents to substantiate the reason for partial withdrawal. कहने का मतलब कि जो Partial Withdrawal के लिए आप डॉक्यूमेंट्स जमा कराते थे, अब उसको जमा कराने की जरूरत नहीं है। सारा का सारा सिस्टम जो पहले ऑनलाइन और ऑफलाइन मिलकर था वो अब केवल ऑनलाइन कर दिया गया है। सारा काम आपके सेल्फ डिक्लेरेशन पे है। किसी भी प्रकार के कोई भी डॉक्यूमेंट अब आपको ऑफलाइन भेजने की जरूरत नहीं है, नोडल ऑफिस में जमा कराने की जरूरत नहीं है। अब आप इंस्टेंट सेल्फ डिक्लेरेशन देकर instant partial withdrawal within minutes निकाल सकते हैं। To further expedite the process and to ensure timely payment of partially withdrawn amount into the subscriber's bank account, the partial withdrawal request received online shall be directly processed in Central Record Keeping Agency CRA system, thereby doing away with the authorization of the request of at the level of nodal office. अब नोडल ऑफिस इसमें किसी भी प्रकार का कोई रोल प्ले नहीं करेगा। अगर आपने ऑनलाइन रिक्वेस्ट डाली है Partial Withdrawal की तो सीआरए सिस्टम उसको प्रोसेस करेगा और मेरे हिसाब से कुछ दिन में आपको आपका सारा पैसा जो आपके एनपीएस में जो बैंक अकाउंट है उसमें सारा पैसा Partial Withdrawal का आ जाएगा। तो ये है सारी कहानी। और आगे देखिए क्या कहा गया है। This liberalised process is however strengthened by effective due diligence with technology enabled instant bank account verification through penny drop to identify the beneficiary and the subscribers bank account. और इसके लिए आपका इंस्टेंट बैंक अकाउंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। In order to ensure payment of amount into correct bank account number and rightful beneficiary, CRA shall be carrying out instant bank account verification through penny drop and the cost of the same shall be borne by the subscriber. तो जब भी आप पेमेंट निकलाएंगे तो एनपीएस का सीआरए सिस्टम क्या करेगा, वो इंस्टेंट बैंक अकाउंट वेरिफिकेशन करेगा और उसमें जो भी चार्जेस लगेंगे वो आपको देने होंगे छोटा मोटा। The process of partial withdrawal based on self declaration is provided at the annexure second. The Central Record Keeping Agency CRA accordingly advised to make the feature available in their system at the earliest in the interest of subscriber. जो कि हमने कहा था, ये आदेश तो आ गया पीएफआरडीए की तरफ से, लेकिन इसको एनपीएस सिस्टम में अब जाकर स्टार्ट किया जा रहा है। इससे पहले हमने अभी थोड़े दिन पहले जब वीडियो बनाया था ये सिस्टम नहीं था, तो इस कारण से हमने जो वीडियो बनाया उसमें हमने ये कहा था कि डॉक्यूमेंट्स भेजना है, लेकिन इस सर्कुलर के अनुसार अब आपको किसी भी प्रकार के ऑफलाइन डॉक्यूमेंट्स भेजने की जरूरत नहीं है। सारा का सारा काम ऑनलाइन हो गया है, सारा वेरिफिकेशन ऑनलाइन है। आपको तो केवल रिक्वेस्ट डालनी है और रिक्वेस्ट डालने के बाद बैठ जाना है, आपके अकाउंट में कुछ दिनों में सारा पैसा आ जाएगा। तो ऐसे ही अमेंडमेंट्स लाता रहूंगा। एनपीएस में जाहिर बात है नए चेंजेस हो रहे हैं, उन चेंजेस को मैं समय समय पर ऐसे नए अमेंडमेंट्स के क्वेश्चंस बनाकर लाऊंगा, तो आप उन अमेंडमेंट्स का जरूर ध्यान रखें, उन नए संशोधन का जरूर ध्यान रखें। और आपकी नजर में भी कोई संशोधन आए कि सर एनपीएस में ये संशोधन हो चुका है जबकि आपने ये बताया था, तो प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है आप मुझे जरूर कमेंट के माध्यम से ये बताएं कि सर नया ये आदेश आया है या ये चेंज हुआ है, आप इसको इम्प्लीमेंट करिए अपने वीडियो में और उसको वीडियो लेके आइए, तो मैं जरूर लाऊंगा। आज के लिए इतना ही। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण शेयर बाजार और एनपीएस नेशनल पेंशन स्कीम की 100% सही और संपूर्ण जानकारी मिलेगी। आप मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट चेक करें, Information Technology Centre चैनल को Subscribe कर लें और आज का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।